हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास टेंथ की DOE की तरफ से ना आपको एक support material की बुक मिली हुई है। ये बुक आपको मैथ्स की English Medium में भी मिली हुई है और Hindi Medium में भी मिली है। ये English Medium की है। तो इसमें हमने अपना चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट कर रखा है, एपी। दोनों ही मीडियम से एपी चैप्टर चल रहा है हमारा। तो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर एटीन तक कंप्लीट कर लिए थे, आज हमारे को क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से करना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कह रहे हैं। Find the sum of even positive integers between one and two hundred. One और टू हंड्रेड के बीच में जितने भी इवन नंबर हैं वो भी पॉजिटिव वाले, पॉजिटिव ही होंगे इसके बीच में तो वैसे, ठीक है। तो उनका सम आपको निकालना है। सेम Hindi Medium में भी यही है। एक से दो सौ के बीच की सम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। एक से दो सौ के बीच में जितनी भी सम संख्याएं हैं उनका क्या करना है, आपको योग निकालना है। तो सबसे पहली बात, क्वेश्चन है हमारे पास कौन सा है, नाइनटीन। हम यहाँ पर क्या करते हैं, अपनी एपी बना लेते हैं पहले तो। तो हमारी एपी क्या बनेगी, टू फोर सिक्स एट ऐसे चलती रहेगी। लास्ट वाला होगा वन नाइन्टी एट। टू हंड्रेड तो लेंगे नहीं क्योंकि उनके बीच की बात कर रहा था। तो यहाँ पर मेरे पास ए जो है वो टू आ गया, डी भी टू है और लास्ट वाला जो है वो one ninety eight A N आ गया। अब मुझे ये नहीं पता कि इस एपी में एन कितना है, कितने पद हैं, तो पहले वो निकालना पड़ेगा। तो ए एन किसके बराबर होता है, A plus N minus one D. तो वन नाइन्टी एट बराबर two plus N minus one D, तो one ninety eight minus two upon two बराबर N minus one, one ninety six upon two plus one is equal to N. ये इससे कट हो रहा है तो टू नाइन जा एटीन, नाइन्टी एट प्लस वन है ना, कट कर दिया मैंने यहाँ। तो यहाँ से एन निकल गया नाइन्टी नाइन। इसका मतलब मुझे जो एस एन निकालना है, पहले उसका फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो वो हो जाएगा ए प्लस एल, तो एस नाइन्टी नाइन मुझे निकालना है। तो अब एन की जगह मैं यहाँ पर क्या कर सकती हूँ, नाइन्टी नाइन लिख सकती हूँ। ए मेरे पास टू है और एल मतलब आखिरी पद, अंतिम पद, लास्ट टर्म। तो ये टू हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ पर हंड्रेड आ गया कट करके, तो नाइन्टी नाइन हंड्रेड आपका आंसर आ गया। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में क्या कह रहा है, if four M plus eight, two M square plus three M plus six, three M square plus four M plus four are three consecutive term of the A P, find M. AP की तीन टर्म्स दे रखे हैं और इस एम की वैल्यू आपको निकालनी है। Hindi Medium में भी यही है। एपी की आपको ये तीन टर्म्स दे रखे हैं, तीन पद दे रखे हैं, एक के बाद एक वाले तीन पद दे रखे हैं, तो इस एम का मान आपको ज्ञात करना है। तो पहले ये तीनों पद यहाँ लिख लो।
तो ए वन आपको कितना दे रखा था, four m plus eight. A two आपको कितना दे रखा था, two m square plus three m plus का सिक्स। और ए थ्री आपको कितना दे रखा था, three m square plus four m plus का फोर। एक बार क्रॉस चेक कर लो कि हमने सही लिखा है या नहीं। Three m square plus four m plus का फोर, ठीक है। अब डी आप दो तरीके से निकाल सकते हो, ये आपको पता है, A two minus A one करके, और एक और निकाल सकते हो A three minus A two करके। तो पहले मैं इसको निकालती हूँ। तो ये टू एम स्क्वायर प्लस का थ्री एम प्लस का six minus A one four m plus का eight, two m square plus का थ्री एम प्लस का सिक्स माइनस का फोर एम माइनस का एट। तो टू एम स्क्वायर, देखो इन दोनों को सॉल्व करोगे तो माइनस का एम आएगा और सिक्स और एट को करोगे तो माइनस का टू आएगा। इसे इक्वेशन वन मान लो। अब डी दूसरे तरीके से निकलेगा A three minus A two करके। तो ए थ्री है मेरे पास थ्री एम स्क्वायर प्लस का फोर एम प्लस का फोर माइनस ए टू है टू एम स्क्वायर प्लस का थ्री एम प्लस का सिक्स। तो थ्री एम स्क्वायर प्लस का फोर एम प्लस का फोर माइनस का टू एम स्क्वायर माइनस का थ्री एम माइनस का सिक्स। तो थ्री एम स्क्वायर में से टू एम स्क्वायर जाएगा एम स्क्वायर, फोर एम को थ्री एम के साथ सॉल्व किया प्लस का एम, प्लस के फोर को माइनस के सिक्स के साथ किया माइनस का टू। ये इक्वेशन टू हो गई। दोनों से डी की वैल्यू निकली है, इक्वेट कर सकते हो, यहाँ कर देती हूँ, equating equation one and two. दोनों इक्वेशंस को आमने सामने रख सकती हूँ क्योंकि दोनों से ही मेरे पास डी का मान निकला है, ठीक है। इस एम स्क्वायर को इधर ले आई, इस एम को भी इधर ले आई और इस टू को उधर ले गई। तो बचा एम स्क्वायर माइनस का टू एम बराबर में ज़ीरो। एम को बाहर ले लिया, उबेनिष्ट कर लिया, कॉमन लिया है, तो एक बार इसको ज़ीरो के इक्वल रख दिया, एक बार इसको, तो m की वैल्यू एक तो टू आ गई और एक m की वैल्यू ज़ीरो आ गई। आपको m की ही वैल्यू निकालनी थी। क्लियर है? ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो आज की क्लास के दो क्वेश्चंस नाइनटीन एंड ट्वेंटी दोनों ही हमारे कंप्लीट हो गए हैं। आगे भी काफ़ी क्वेश्चंस हैं और चैप्टर्स चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से कर सकते हैं। डेली बेसिस पे इसके क्वेश्चंस तो आपको मिल ही रहे हैं, तो आप इसे भी साथ साथ करते रहिए। कहीं भी दिक्कत लगे कमेंट करके ज़रूर पूछें। वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर कीजिए, फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब कर रखा तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.